जय हिंद दोस्तों। दोस्तों पश्चिम बंगाल में चुनाव प्रचार चल रहा है। पश्चिम बंगाल की दो सौ चौरानवे सीटों पर चुनाव होना है। आठ चरणों के अंदर चुनाव होना है। 27 मार्च को पहला चरण है और 29 अप्रैल को आठवां चरण है, यानी लास्ट चरण है। पर मैं आपके लिए पश्चिम बंगाल की एक ऐसी सीट का ओपिनियन पोल लेकर आया हूं जो बहुत ही ज्यादा चर्चित है और राज्य की जो मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी वहां से चुनाव लड़ रही है। उस सीट का नाम है दोस्तों Nandigram. दोस्तों Nandigram से राज्य की मुख्यमंत्री यानी बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी चुनाव लड़ रही है। जैसे ही उन्होंने ऐलान किया था कि मैं Nandigram से चुनाव लड़ूंगी, जब से ही वो सीट बहुत ज्यादा चर्चित हो गई है। वहीं दोस्तों भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सुवेंदु अधिकारी चुनाव लड़ रहे हैं ममता बनर्जी के सामने। दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले कि सुवेंदु अधिकारी आखिर कौन है। दोस्तों सुवेंदु अधिकारी वही है जो ममता बनर्जी के राइट हैंड माने जाने सुवेंदु अधिकारी हैं, जो पहले राइट हैंड माने जाते थे ममता बनर्जी के। ममता सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं दोस्तों और सांसद भी बन चुके हैं, यानी लोकसभा का इलेक्शन भी जीत चुके हैं 2009 के चुनाव में। दोस्तों दोस्तों मैं आपको बता दूं सुवेंदु अधिकारी भारतीय जनता पार्टी में क्यों चले गए, क्योंकि उनकी कुछ नाराजगी थी, पर तृणमूल कांग्रेस ममता ममता बनर्जी उन्हें बनाने की बहुत कोशिश करी पर वो नहीं माने, तो उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का हाथ थाम लिया। तो भारतीय जनता पार्टी ने Nandigram से उन्हें उम्मीदवार बनाया है ममता बनर्जी के सामने। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि मम, जो Nandigram सीट है वहां पर पहले कौन-कौन जीता है और कौन कितने कितने वोटों के अंतर से जीता है। दोस्तों 2009 की बात करें तो 2009 ने 9 के अंदर टीएमसी ने पहली बार नंदीग्राम सीट जीती थी और वहां से फिरोजा बीबी चालीस हजार वोटों से जीती थी। उपचुनाव हुआ था 2009 के अंदर जब चालीस हजार वोटों से फिरोजा बीबी जीती थी। वहीं 2011 की अगर हम बात करें तो टीएमसी की फिरोजा बीबी चवालीस हजार वोटों से जीती थी दोस्तों जब विधानसभा चुनाव हुए थे 2011 के अंदर। वहीं दोस्तों 2016 का जब विधानसभा चुनाव होता है तो ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी उम्मीदवार बनाती है सुवेंदु अधिकारी को। सुवेंदु अधिकारी वही है जो अब ममता बनर्जी के सामने लड़ रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के टिकट से। तो वो 2016 में इक्यासी हजार वोटों से चुनाव जीते थे दोस्तों। भूमि अधिग्रहण जो आंदोलन हुआ था उसमें बहुत ज्यादा उन्होंने भूमिका निभाई थी ममता बनर्जी के साथ दोस्तों। और कांग्रेस पार्टी में पहले थे, ये दो हज़ार छह में छह में कांग्रेस पार्टी के टिकट से भी विधायक बन चुके हैं दोस्तों। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Nandigram के वोट गणित का। स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे Nandigram विधानसभा में दो ब्लॉक है, Nandigram एक और दो, Nandigram एक और Nandigram एक दो। ब्लॉक वन में संख्या एक एक जो है उसमें पैंतीस फीसदी मुसलमान वोट है दोस्तों। वहीं जबकि ब्लॉक दो में पंद्रह फीसदी अल्पसंख्यक है और कुल मिलाकर ये वोट करीब बासठ हजार है इस सीट पर। और Nandigram की कुल जनसंख्या है करीब दो लाख। दो लाख में जो जनसंख्या है उसमें बासठ हजार जो वोट है वो दोस्तों अल्पसंख्यक और मुस्लिम वोट है, यानी मुस्लिम जो वोट के ऊपर ममता बनर्जी यहाँ पर चुनाव लड़ रही हैं, ये शुभेंदु अधिकारी का कहना है। यानी बासठ हजार वोटों के ऊपर नंदीग्राम में चुनाव लड़ रही हैं ममता बनर्जी। वही ममता बनर्जी के बारे में कहा जा रहा है कि तीन बिंदु ममता, तीन बिंदु हैं, ममता, महिला और मुस्लिम, इस क्षेत्र में उनके लिए महत्वपूर्ण है। मगर पर्दों के पीछे एक और बिंदु है जिस पर कम ही लोगों का ध्यान जा रहा है और वो है दलित। दोस्तों दोस्तों तीन तो बिंदु हैं, वो है ममता, मुस्लिम और वही महिला। इन तीनों लोगों को देखते हुए ममता बनर्जी चुनाव लड़ रही है। वहीं बहुत से कम लोगों का इस पर भी ध्यान कम जा रहा है, वो है दोस्तों दलित वोट। दोस्तों यही है नंदीग्राम के का वोट गणित जो मैंने आपको बताया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि नंदीग्राम में कौन जीतेगा। दोस्तों राज्य की मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, वहीं शुभेंदु अधिकारी जो है वो ममता बनर्जी के बहुत ज़्यादा करीबी माने जाते थे, अब नहीं है, वो भारतीय जनता पार्टी के टिकट से चुनाव लड़ रहे हैं। पर दोस्तों दो लाख में से करीब बासठ हजार जो वोट है वो ऐसा वोट है जो ममता बनर्जी के पक्ष में ही पड़ेगा। वहीं ममता बनर्जी को और जरा सी अगर मेहनत करेंगी नंदीग्राम में तो वो चुनाव नहीं हारेंगी। और राजनीतिक विश्लेषकों की अगर बात करें तो ये सीट कांटे की टक्कर सिर्फ और सिर्फ मीडिया बना रही है, वैसे एक तरफा ममता बनर्जी ये चुनाव जीतेंगी। चलिए दोस्तों आपकी ये प्रतिक्रिया, नंदीग्राम में कौन जीतेगा, क्या है आपकी राय, आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।